बुलन शहर के शिकारपूर में अटेवा पेंशन वचाओ मंच उत्र परदेश की एक बैठक शंभू नात इंटर कॉलेज शिकारपूर में आयोजित की गई बैठक की अध्यक्षता राम सेवक त्रिपाथी ने की बैठक को संबोधित करते हुए जीला अध्यक्ष इंदरदेश यादव ने कहा कि परदेश में एक अपरेल 2005 से लागू की गई नई पेंशन योजिना शिक्षकों और करमचारियों से धोका है उन्होंने कहा कि अटेवा, ओल, टीचर, Employees Welfare Association परदेश में पुरानी पेंशन बहाली के लिए लगातार संगश कर रहा है बैठक की अध्यक्षता कर रहे ग्राम सेवक त्रिपाठी ने बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि नई पेंशन योजना शियर बाजार पर अधारित है तथा इसमें निचित पेंशन की कोई गारांटी नहीं है नई पेंशन योजना में पेंशन देने की जिम्मेदारी सरकार की ना होकर प्राइविट कम्पनियों की होती है बैठक में तमाम शिक्षक एवं शिक्षी काएं करमचारी उपस्थित रहे बुलन शहर से समधाता मुकेश कुमार की रिपोर्ट 2005 के बाद जो सिक्षक करमचारी प्रदेश सरकार में नियुक्त हैं उनकी पेंशन खतम कर दी गई है पुरानी उसके जगाए पर उनके नई पेंशन दी जा रही है जो सेर बजार परादारी थे ये पेंशन में सरकार की कोई गारंटी नहीं है जबकि पुरानी पेंशन में सरकार की गारंटी थी एक निश्कित पेंशन की गारंटी थी इसलिए सिक्षक और करमचारी चाहते हैं कि सरकार उनको पुरानी पेंशन का लाव फिर से दे पुरानी पेंशन फिर से बाहल करें इसी के संदर में आठेवा की बुलंसर की यह जो बलाख है आपका सिकारपूर यहाँ पर यह मीटिंग रखी गई है एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाल